हेलो दोस्तों, मैं हूं रवि। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pickup का चालान, जो मेरी गाड़ी का चालान कट चुका है आज ही की डेट में। तो कितने का कटा और कैसे कटा, मतलब कि किस वजह से कटा, तो सब कुछ बताने वाले हैं। तो आप लोगों ने ये वाली गाड़ी देखी होगी, कई वीडियो में मैंने इसको दिखाया है और कई वीडियो मैं इस पर बना चुका हूँ। तो इसी का आज चालान कट चुका है, ड्राइवर लेके गया था तो छः हज़ार रुपये का चालान कटा है। किस वजह से कटा तो वही कुछ डिटेल बताने वाले हैं और उसमें निकाल के ही बताएंगे, फोटो भी गाड़ी की आएगी और किस कारण से वह कटा हुआ है, तो सब कुछ बताने वाले हैं। और अच्छा खासा एक चालान कट चुका है छः हज़ार रुपये का। तो सबसे पहले अगर मैसेज देख सकते हैं, इस तरीके का मैसेज आया था। तो इसमें गाड़ी का नंबर है, चालान नंबर है और एक साइट दी गई है जिससे आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं। और छः हज़ार रुपये भी लिखे हैं कि छः हज़ार रुपये का आपका चालान कटा है। ये कटा है U.P. में, गाड़ी गई थी आज झांसी मछली लेके। तो मैंने ड्राइवर को कॉल किया, मैंने जैसे चालान देखा, मैसेज आया तो मैंने चालान देखा, तो मैंने ड्राइवर को कॉल किया। मैंने की कि किसी ने गाड़ी खड़ी की थी पुलिस वालों ने, तो बोला हाँ। तो मैंने मैंने बोला कि क्या हुआ, तो बोला बोल रहा था कि गाड़ी उन्होंने रुकाई थी, बोल रहे थे कि डॉक्यूमेंट वगैरह दिखाओ अपने। तो जो ड्राइवर गाड़ी पे था वो नहीं लेके गया था, दूसरा लड़का लेके गया था जिसका वो यानी कि ड्राइवर लाइसेंस नहीं है। तो गाड़ी अच्छी चला लेता है, मैंने सोचा ड्राइवर भी जाएगा साथ में, लेकिन वो नहीं गया, उसने उस लड़के को पहुंचा दिया। तो उसके पास ड्राइवर लाइसेंस नहीं था और गाड़ी की पीछे की नंबर प्लेट भी टूटी थी, तो वो भी नहीं थी। तो मैंने उससे पूछा क्या हुआ, तो बोला कि कुछ आए तो पुलिस वाले जो उन्होंने पूछा कि डॉक्यूमेंट वगैरह दिखाइए, तो मैंने नहीं दिखाया। तो मैंने बोला क्यों नहीं दिखाया, तो बोले मैंने सोचा शायद रखना लें, तो मैंने दिखाया नहीं है, मैंने कुछ भी नहीं दिखाया। और बोल रही थी कि चालान काट देंगे आपका। उस लड़की ने कहा कि सौ दो सौ रुपये ले लो आप, और कुछ मतलब कि डॉक्यूमेंट वगैरह नहीं दिखाएंगे हम, और मेरे पास है सब कुछ। लेकिन उसके पास ड्राइवर लाइसेंस नहीं था, लेकिन उसने दिखाया भी कुछ नहीं है। तो अच्छा खासा चालान कट चुका है छः हज़ार रुपये का। मुझे मैसेज आया, मैंने खोल के देखा। तो चलिए अब मैसेज खोल के देखते हैं किस वजह से कटा और गाड़ी की फ़ोटो कितने बजे कटा, तो दिखाने वाले हैं आपको। तो सबसे पहले अगर इस मैसेज की बात करते हैं तो इसमें एक साइट दी गई है जिस जिसमें नाम लिखा है ई चालान और भी आगे कुछ लिखा है जिससे आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। तो इस पर अगर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप क्रोम ब्राउजर में पहुंच जाओगे, उस पर एक साइट खुल जाएगी जिससे आप चालान भर सकते हैं। तो वहाँ पर आपको इसमें जो चालान नंबर दिया गया था मैसेज में वो आपको डालना है। उस पर चालान नंबर डालने के बाद आपको कैप्चर डालना है। कैप्चर डालने के बाद आपकी डिटेल आ जाएगी। आप यहाँ पर आपका गाड़ी का नंबर, प्राइस, कितने का कटा हुआ है, तो सब कुछ आ जाएगा। और एक और दूसरा तरीका है, मतलब कि जिसमें फुल डिटेल आप जान सकते हैं। तो आप डेस्कटॉप मोड में आप करके, या तो आप अपने कंप्यूटर से भी देख सकते हैं, MOBILE से भी भर सकते हैं, किसी से भी आप भर भी सकते हैं। इसी पर पे नाउ का भी ऑप्शन आता है।
तो आप चलिए हम दूसरे तरीके से देखते हैं जिससे फुल डिटेल आ जाएगी। तो उस पर आप डेस्कटॉप मोड पर कर लेंगे। करने के बाद आपको चालान नंबर डालना है, चालान नंबर के बाद कैप्चर डालना है। कैप्चर डालने के बाद आपको यहाँ पर प्रिंट पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पूरा आपका लिस्ट आ जाएगा और गाड़ी की फ़ोटो भी आ जाएगी और कितने बजे कटा है, ये कटा है समथिंग चार बजे के, आज ही आज ही की डेट में कटा हुआ है, क्योंकि गाड़ी आज मछली लेके गई थी झांसी। तो और इसमें आपको चालान नंबर, कौन था ड्राइवर, उसका नाम और ऑनर का नाम, गाड़ी ओनर का नाम, सब कुछ इसमें आ जाएगा। गाड़ी नंबर कितने का कटा हुआ है और किस वजह से कटा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ड्राइविंग लाइसेंस हो गया और गाड़ी के डॉक्यूमेंट वगैरह, रजिस्ट्रेशन, क्योंकि उसने कुछ दिखाया ही नहीं है। और नंबर प्लेट भी हो गई, क्योंकि पीछे की नंबर प्लेट टूट गई थी, वो अभी डलवाई नहीं है क्योंकि टाइम की वजह से नहीं डलवा पाए। तो अब गाड़ी आ जाएगी तो वो भी डलवाएंगे। और छः हज़ार रुपये का चालान भी कट चुका है। और इसमें और भी कई सारी जानकारी लिखी हुई है, इसमें आप तीन दिन में आप इसको पे कर सकते हैं। तो एक अगर इस चालान की बात करते हैं तो अगर आप इसको पे नहीं करते तो आपको कोर्ट में जाना पड़ेगा, फिर वहाँ से आपको चालान भरना पड़ेगा, इसमें आपको ज़्यादा खर्चा भी आ जाएगा। ऐसे में आप MOBILE से ही पे कर दें या एमपी ऑनलाइन से कहीं पर भी आप, यानी कि जो ऑनलाइन की दुकानें रहती हैं उससे भी आप पे कर सकते हैं। तो या आप अपने MOBILE से कर सकते हैं या फ़ोन पे या मतलब कि नेट बैंक किसी से भी आप पे कर सकते हैं। तो अब आज तो नहीं करते हैं, लेकिन कल कर देंगे इसका भुगतान जितना भी है, क्योंकि बाद में अगर पे नहीं करते तो और भी दिक्कत आ जाएगी। तो छः हज़ार रुपये का चालान कटा है और मैंने बता दिया किस वजह से कटा है। अपनी गाड़ी के आप प्रॉपर कागज़ लेके रखिए, यानी कि रजिस्ट्रेशन हो रजिस्ट्रेशन हो गया, इंश्योरेंस हो गया, फिटनेस होगी। न्यू गाड़ी रहती है तो दो तीन साल के लिए फिटनेस आती है, क्योंकि इसकी तीन साल के लिए आई थी दो हज़ार इक्कीस तक, तो फिटनेस अभी है। और उसका यानी कि अगर आप अदर स्टेट में जाते हैं तो आपको यानी कि टैक्स रखना है और प्रदूषण हो गया और अपना ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, तो ये अपने आपको कागज़ कंप्लीट रखना है, तभी आप गाड़ी कहीं पर ले जाएं, क्योंकि चालान कटता है तो काफ़ी कुछ परेशानी आए, क्योंकि देखो कमाने के लिए ही लोग चलाते हैं और अच्छा खासा चालान कट जाए तो क्या कमा सकते हैं। तो सारे कागज़ आपको लेकर चलना है और नंबर प्लेट आपको आगे पीछे दोनों तरफ नंबर प्लेट आपको लगवा के रखनी है। और हाई, अगर आप हाई सिक्योरिटी वाली नंबर प्लेट अगर मंगवा सकते हैं ऑनलाइन तो वो आप ज़रूर लगवा लें, क्योंकि वो और अच्छी बात है, क्योंकि कई कई स्टेट में अगर हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट नहीं है तो उससे भी काट देते हैं। तो हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट आप ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हैं या किसी शोरूम पे जाके जिसकी कंपनी की आपकी गाड़ी हो वहाँ पर से आप मतलब कि ऑनलाइन करवा सकते हैं और मंगवा सकते हैं। तो आप हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट भी लगवाएं, अगर नहीं लगवाते हैं तो आप दोनों तरफ नंबर प्लेट ज़रूर लगवाएं, कोई सी भी लगवाएं लेकिन नंबर प्लेट ज़रूर लगवाएं।
तो यही कुछ बात थी जो मैंने बताई है, क्योंकि आज चालान कट चुका है अच्छा खासा। इसको हम कल पे करेंगे MOBILE से ही, तो वो भी बताएं किस तरीके से पे करेंगे। तो अपने कागज़ सारे लेके चलिए और बिंदास गाड़ी चलाइए। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो पर।